मार्केट बढ़ रही है, अपॉर्चुनिटीज मिल रही हैं, लेकिन अक्सर लोग एक मिस्टेक की वजह से पीछे रह जाते हैं। अगर आपको ये सीक्रेट मालूम करना है कि digital marketing में कैसे सक्सेस हासिल करनी है तो इस वीडियो को एंड तक देख लेना, क्योंकि ये वीडियो सिर्फ उनके लिए होने वाला है जो digital marketing को स्टार्ट करने का सोच रहे हैं। वो जानना चाहते हैं कि हमने कहाँ से स्टार्ट लेना है, digital marketing क्या है, इसमें कितना कंपटीशन है, सारी चीजें आपको इस वीडियो में क्लियर करके दूंगा।
सारे
सबसे पहले पाकिस्तान के कुछ फ्रेश नंबर्स सुनो। 2024 के दौरान हजारों कंपनीज ने digital marketing की अपॉर्चुनिटीज को लॉन्च किया और लोगों को हायर किया और फ्रीलांसिंग प्लेटफॉर्म्स पर digital marketing में पाकिस्तानी फ्रीलांसर्स काफी डोमिनेट कर रहे हैं। सिर्फ फाइवर और अपवर्क पर पाकिस्तान के डिजिटल मार्केटर्स ने मिलियंस ऑफ डॉलर्स के प्रोजेक्ट्स कंप्लीट किए हैं। ये मैं आपसे बात कर रहा हूँ सिर्फ 2024 की। नेक्स्ट ईयर 2025 में इससे ज्यादा होगा, 26 में इससे ज्यादा होगा, क्योंकि आगे जो फ्यूचर है वो सारा digital marketing का होने वाला है।
नेक्स्ट
अब आप भी इस गेम का हिस्सा बन सकते हो अगर एफर्ट के साथ और सही प्लानिंग के साथ इस पर काम करते हो। इसको मैंने कुछ पॉइंट्स में डिवाइड कर दिया है। इसका पहला पॉइंट स्किल वर्सेस शॉर्टकट।
ये
देखो, हर कोई पैसा कमाना चाहता है, लेकिन मसला पाकिस्तान का ये है कि वो शॉर्टकट के पीछे ज्यादा भागते हैं। कुछ लोग ऐसे हैं जो कहते हैं यार बस यूट्यूब की वीडियो देखें, टैप टैप करें, रात सोएं, सुबह अमीर हो जाएं, इस तरह की चीजों के पीछे भागते हैं, लेकिन वो उनके ड्रीम अचीव करने में उनकी कोई हेल्प नहीं कर सकती।
लेकिन
अब आप खुद से ये सवाल करें कि आप शॉर्टकट के पीछे भागना चाहते हैं या फिर स्किल बेस्ड काम करना चाहते हैं, क्योंकि शॉर्टकट लोग 90% फेल हो जाते हैं और स्किल्ड लोग सस्टेनेबल इनकम जनरेट करते हैं।
लेकिन
अब सोच समझ के आपने फैसला करना है कि आपने शॉर्टकट के पीछे भागना है या फिर वैल्यूएबल स्किल सीखना है। नंबर टू, अपना रोल समझो। देखिए भाई, digital marketing एक बहुत बड़ी फील्ड है, आपको इसमें पहले अपना रोल डिफाइन करना होगा। आप एक क्रिएटिव इंसान हो जो डिजाइनिंग और कंटेंट में बहुत ज्यादा इंटरेस्टेड हो, या फिर टेक्निकल चीजें जैसे कि एसईओ या फिर एनालिटिक्स का आपको बहुत ज्यादा शौक है। अगर रिसर्च और प्लानिंग में एक्सपर्ट हो तो स्ट्रेटेजीज और डेटा एनालिसिस आपके लिए बिल्कुल परफेक्ट हो सकता है। अपनी स्ट्रेंथ को आप खुद पहचानो और उस पर फोकस करो। नंबर थर्ड, अब जरा ये समझेंगे पाकिस्तान में डिमांड किस चीज की है, जैसे कि social media management, SEO specialist की रिक्वायरमेंट्स बढ़ रही हैं, यहाँ तक कि फ्रीलांसिंग प्लेटफॉर्म्स के अलावा लोकल बिजनेसेस भी डिजिटल मार्केटर्स की तलाश में है। आपने खुद को किसी एक चीज का एक्सपर्ट बनाना है और यकीन करें अपॉर्चुनिटीज आपके पास खुद चल के आएंगी। नंबर फोर पॉइंट है एक क्लियर पाथवे। ज्यादा सोचने की जरूरत नहीं है, एक स्किल चूज करो, उसमें स्पेशलाइजेशन हासिल करो और उससे अपना प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस लेना शुरू करो। अगर आप सोशल मीडिया एड सीख रहे हो तो उसमें छोटे प्रोजेक्ट्स पर काम करना शुरू करो। अगर आपको एसईओ में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट है तो अपने कीवर्ड्स पर फोकस करो, उन पर रिसर्च करना स्टार्ट करो, कुछ यूनिक ट्राई करो कि मतलब अगर कोई डिजिटल मार्केटर को हायर करना चाहता है तो आपके अंदर वो एबिलिटी होनी चाहिए कि जो दूसरे डिजिटल मार्केटर्स प्रोवाइड नहीं कर पा रहा है। हर बंदे की एक यूनिक एबिलिटी होती है, आपके अंदर क्या है ये आपने खुद पहचानना होगा कि आपकी रिसर्च कैसी है, आप किस तरह की रिसर्च कर सकते हो, मार्केट में कुछ यूनिक लेके आओ और अपॉर्चुनिटीज खुद आपके पीछे चल के आएंगी।
आप
एक सीक्रेट टिप दूं, लर्निंग और प्रैक्टिस ही आपका बेस्ट वेपन है। नंबर फिफ्थ पॉइंट जो मोस्टली मेरे पास कमेंट में भी आता है, मुझे इनबॉक्स में भी देखने को मिलता है, फ्रीलांसिंग या जॉब क्या चीज़ बेटर है। देखें, ये चीज़ मैं क्लियर करना चाहता हूँ कि अगर आप इंडिपेंडेंट काम करना चाहते हो, आप किसी के नीचे काम नहीं करना चाहते, लाइक आपका कोई बॉस नहीं हो, आप खुद एक बॉस हो, आप खुद काम करना चाहते हो, आप अपने वर्किंग आवर्स खुद डिसाइड करना चाहते हो, आप जब चाहे घूमने फिरने जाना चाहते हो, आप अपने फ्रेंड्स को, फैमिली को अपने हिसाब से टाइम देना चाहते हो, तो आपके लिए फ्रीलांसिंग परफेक्ट है। लेकिन अगर आप एक स्ट्रक्चर्ड इन्वायरमेंट में काम करना चाहते हो तो किसी एजेंसी से आप राब्ता कर सकते हो, उसके साथ काम कर सकते हो। बट इसमें यही होगा कि आपके खुद के वर्किंग आवर्स नहीं होंगे। अगर उनको काम दो घंटे के बाद चाहिए तो आपको उसको अभी स्टार्ट करना होगा ताकि आप उसको दो घंटे के बाद डिलीवर कर सको। तो ये सारी चीज़ें हैं। अब आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप इंडिपेंडेंट होना चाहते हो या फिर इन हाउस सॉफ्टवेयर हाउस वगैरह के साथ काम करना चाहते हो। दोनों चीज़ों में आपकी ग्रोथ बहुत ज़्यादा मैटर करती है। आपने अपनी ग्रोथ पर दोनों चीज़ों में फोकस करना है, चाहे वो फ्रीलांसिंग हो चाहे वो जॉब हो। देखें भाई, आज का जो ज़माना है ना वो स्किल और डेडिकेशन का है। अगर आप अपने फ्यूचर में इन्वेस्ट करना चाहते हो, अपना फ्यूचर ब्राइट करना चाहते हो और कुछ अच्छा करना चाहते हो, खुद को ग्रो करना चाहते हो, तो अभी से आपको स्टार्टअप लेना होगा, क्योंकि कंपटीशन इतना ज़्यादा हो चुका है कि अगर आप आज से स्टार्ट नहीं ले सकते तो फिर हो सकता है आज पचास हज़ार लोग और स्टार्टअप ले लें और वो फिर एक साल के बाद उस स्टेज पर हो जिसका आज आप ड्रीम देख रहे हो। तो आज आप भी स्टार्ट करो तो हो सकता है एक दो साल के बाद आप भी उस स्टेज पर हो, या फिर हो सकता है एक दो महीने के बाद भी आप उस स्टेज पर हो जिसका आप आज ड्रीम देख रहे हो। यकीन करो पाकिस्तान में digital marketing का स्कोप इतना ज़्यादा ब्राइट नहीं था जितना अब हो रहा है। अगर आपको लगता है कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल थी, आपको वैल्यू मिली है, तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन भी लाजमी प्रेस कर दिएगा ताकि हर आने वाली वीडियो सबसे पहले आप लोगों को मिल सके। मिलते हैं अगली वीडियो में, अल्लाह हाफिज़।